इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप प्ले स्टोर से अकाउंट को कैसे रिमूव करेंगे, अकाउंट को कैसे हटाएंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें। तो देखिए, आपको करना क्या है कि आपको चले जाना है अपने मोबाइल में जीमेल में, और जीमेल में जाने के बाद आपको क्या करना है कि ऊपर आप देख रहे हैं थ्री डॉट, तो थ्री डॉट पे जाना है। और थ्री डॉट में जब जाएंगे तो इस तरह से स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद आपको चले जाना है सेटिंग्स पे। और सेटिंग्स पे जब जाएंगे तो जो भी जीमेल आईडी से आप लॉगिन होंगे वो सारे जीमेल आईडी यहाँ पे दिख जाएंगे। तो आपको क्या करना है, उस ईमेल आईडी को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और उस ईमेल आईडी को यहाँ से सेलेक्ट नहीं करना है, ऊपर आप देख रहे हैं राइट साइड में थ्री डॉट, तो थ्री डॉट में जाना है। और थ्री डॉट में जब जाएंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देगा, मैनेज अकाउंट्स और हेल्प एंड फीडबैक। तो आपको मैनेज अकाउंट्स पे जाना है। जैसे आप मैनेज अकाउंट्स पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा गूगल, तो गूगल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप गूगल पे क्लिक करेंगे तो आपको जाना है मोड़ पे, और मोड़ पे जाना है तो मोड़ पे नहीं जाना है, यहाँ से जिस अकाउंट को आपको रिमूव करना है उसे सेलेक्ट कर लेना है। और उसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जाना है मोड़ पे, और मोड़ पे जब जाएंगे तो यहाँ पे सिंक नाउ है और रिमूव अकाउंट है, तो आपको रिमूव अकाउंट पे जाना है और रिमूव अकाउंट यहाँ से कर देना है। और जब रिमूव अकाउंट करेंगे तो आपका यहाँ से गूगल प्ले स्टोर से आपका अकाउंट जो है रिमूव हो जाएगा, हट जाएगा। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।